कितने माइनर होंगे इसमें? अगर मैं बात करूं इसमें कितने माइनर होंगे, तो हमारे पास सेकंड क्वेश्चन में, सेकंड क्वेश्चन में हमारे पास थ्री नाइन माइनर्स होंगे, नाइन कोफैक्टर्स होंगे, ठीक है। यानी सेकंड क्वेश्चन में हमारे पास एम वन वन होगा, फिर एम वन टू होगा, फिर अच्छे सीख लो क्योंकि कई बार क्या ना बहुत सारे क्वेश्चन एक जैसे ही हैं, रिपीटेड बहुत हैं, तो कुछ क्वेश्चन में मैं डायरेक्ट आंसर लिखूंगा, तो उस केस में आपको अच्छे से सीखना है, मतलब ज़्यादा जल्दी नहीं दिखानी है, शुरुआत बहुत आराम से करो, सब खुद से करो, जितना मैं समझाऊं उसको खुद से भी एक बार करके देखो, ठीक है, फिर आपका स्ट्रांग हो जाएगा। तो एम वन थ्री, फिर इसमें आएगा एम टू वन, फिर आएगा यहाँ पे एम टू टू, फिर आएगा एम टू थ्री, फिर यहाँ पे आ जाएगा एम थ्री वन, फिर आएगा यहाँ पे एम थ्री टू और यहाँ पे आएगा एम थ्री थ्री, ठीक है। मतलब M one one, M one two, M one three, M two one, M two two, M two three, M three one, M three two, M three three. कैसे लिख देंगे अब हम लोग? एम वन वन कैसे लिखते हैं? इस एलिमेंट का ये वर्टिकल हॉरिजॉन्टल हाइट कर लो, three five zero one, three five zero one ये आ जाएगा, ठीक है, थ्री फाइव जीरो वन आ जाएगा। अच्छा, एम वन टू की अगर मैं बात करूं, एम वन टू, ये तो एम वन वन हो गया हमारा, मतलब इस एलिमेंट का, तो ये और ये हाइट करा तो ये आंसर आया। एम वन टू यानी इस वाले एलिमेंट का, तो ये और ये हाइट होगा तो two five minus two one, तो ये आ गया two five minus two one. फिर इसका करेंगे तो ये और ये हाइट होगा two three minus two zero, two three sorry, और एक मिनट सॉरी, ये डिटरमिनेंट में लिखते हैं नॉट मैट्रिक्स, ये डिटरमिनेंट में लिखना होगा ना, नॉट मैट्रिक्स। मैं फिर से लिख देता हूँ। एम वन वन में क्या आ रहा था three five zero one, M one two में क्या आ रहा था, ये और ये हाइट हुआ था two five minus two one, और इसमें two three minus two zero, ठीक है, ये आ गया। एम टू वन में क्या आएगा, ये और ये हाइट होगा तो minus one two zero one, minus one two zero one. M two two में यानी इसका ये और ये हाइट होगा तो one two minus two one, one two minus two one. M two three यानी इसका ये और ये हाइट होगा तो one minus one minus two zero, one one minus one, इसका क्या हो जाएगा one minus one minus two zero, तो ये आ जाएगा। फिर आ जाते हैं एम थ्री वन पे इसका, तो ये और ये हाइट होगा तो one minus one two three five, minus one two three five. M three two की बात करें इसकी, तो ये और ये हाइट होगा तो वन टू टू फाइव, और एम थ्री थ्री यानी इसकी बात करूं तो ये और ये हाइट होगा तो one minus one two three, one minus one two three, ये आ जाएगा, ठीक है। अब इनके डिटरमिनेंट निकाल लो, आप क्या करेंगे, इनके डिटरमिनेंट निकाल लेंगे। तो कैसे निकालते हैं डिटरमिनेंट, थ्री इंटू वन थ्री और ये जीरो हो जा रहा है, थ्री आएगा।
ये कितना आएगा? टू, और ये माइनस का टेन आएगा, बीच में माइनस आता है। ये कैलकुलेशन I hope कर पा रहे हो, कैसे करते हैं? ये टू आएगा क्रॉस मल्टीप्लाई, ये माइनस का टेन, लेकिन बीच में माइनस आता है, प्लस का टेन हो जाएगा, क्या ये ट्वेल्व आ जाएगा? और जैसे ये कितना आएगा, ये तो जीरो होगा, जीरो और फिर बीच में माइनस आएगा और ये माइनस सिक्स है यानी प्लस सिक्स हो जाएगा। ये कितना आएगा? माइनस वन और ये तो जीरो हो रहा है। ये कितना आ जाएगा? वन और ये माइनस का फोर आएगा तो प्लस फोर बन जाएगा यानी फाइव आ जाएगा। ये कितना आएगा? जीरो और ये प्लस का टू आएगा लेकिन माइनस का टू होगा, बीच में माइनस आता है। ये कितना आएगा? माइनस का फाइव माइनस का सिक्स माइनस इलेवन, ये आएगा फाइव माइनस का फोर यानी वन आ जाएगा। ये थ्री प्लस का टू बन जाएगा, फाइव आ जाएगा। तो ये माइनर अगर आ चुके हैं तो ध्यान से कर लो, देखो बार बार ऐसी क्वेश्चन, बार बार माइनर कोफैक्टर यही सब निकालना है, ठीक है। तो अब आप ये समझ लो कि ये डिटरमिनेंट से निकल रहा है, कैसे निकलता है डिटरमिनेंट से। तो अगर हम आगे क्वेश्चंस करें और अगर हमें ये ना लिखना हो तो हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं। कैसे कि हम पहला एलिमेंट हाइड कर लें माइंड में कि भाई ये हाइड कर लिया तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई, इसका निकालना है तो ये और ये, जैसे मैं करके दिखाऊं, जैसे अगर मैं ये नहीं लिखना चाहता हूं तो मैं कैसे करूंगा, इसको और इसको हाइड कर लिया माइंड में, अब कर लो cross multiply, three into one three, ये जीरो थ्री आ गया, डायरेक्ट थ्री लिख दो। फिर ऐसे ही अगर मुझे इसका लिखना है तो ये और ये हाइड कर लो, क्या दिक्कत है, तो ये आ जाएगा टू और ये माइनस का टेन प्लस टेन हो जाएगा। तो आप इस तरीके से भी माइंड में भी डायरेक्ट लिख सकते हो माइनर, क्योंकि इसमें थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है ना, तो आप ऐसे कर सकते हो। चलो ये माइनर आ गए, अब जरा मैं कोफैक्टर लिख दूं तो सी वन वन कितना आ जाएगा, सेम रहेगा। सी वन टू और आ रहा है इन दोनों का सम तो माइनस ट्वेल्व होगा। सी वन थ्री सिक्स हो जाएगा। सी टू वन ये ऑड नंबर है, ये प्लस वन हो जाएगा। C two two, C two two हमारा सेम रहेगा। सी टू थ्री चेंज होगा, प्लस टू आएगा। सी थ्री वन फोर आ रहा है, सेम रहेगा। सी थ्री टू चेंज होगा, साइन माइनस वन आएगा। और सी थ्री थ्री ये फाइव आएगा, ठीक है। तो ये आगे, तो अब अगर मैं इसका एडजॉइंट लिखूं, एडजॉइंट ए, तो क्या लिखना होगा, कोफैक्टर का ट्रांसपोज। तो इधर सारे कोफैक्टर्स होंगे तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूं three minus twelve six, three minus twelve six, फिर इधर आएगा वन फाइव टू और यहां पे आएगा माइनस इलेवन माइनस का वन और ये फाइव। अब ट्रांसपोज जानते हो ना, पहला रो पहला कॉलम बन जाता है, तो ये आएगा थ्री माइनस का ट्वेल्व और ये सिक्स, ये आएगा वन फाइव टू, ये आएगा माइनस इलेवन माइनस का वन और ये फाइव, तो ये आ जाएगा आंसर, ठीक है। आया समझ में? चेक कर लो एक बार, three minus twelve six, one five two, minus eleven minus one five, तो इस तरीके से हमने कोफैक्टर निकाल लिए। क्लियर है? तो नोट कर लो इसको, दोबारा देख लो और कहीं दिक्कत हो। वैसे ये सब चीजें तो देखा जाए तो पिछली एक्सरसाइज की वैसे एक चीज एक्स्ट्रा आई है कि कोफैक्टर को ट्रांसपोज करना है, ठीक है।